हाँ जी, ये है तंदूरी स्टफ्ड पराठा। और इसे बनाने से पहले हम एक आग तैयार कर लेंगे और इसे खाने के लिए एक चटनी तैयार करेंगे। ये हमने तंदूर बनाया है घर पे और चटनी बनाने के लिए अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया और टमाटर लिया है और इसमें हम इसको बारीक चॉप कर लेंगे। हम मोटी वाली चटनी बनाएँगे, एकदम फाइन पिसी हुई चटनी नहीं बनाएँगे इसके साथ खाने के लिए। ये सबसे पहले मैंने इसमें अदरक चॉप कर लिया है, फिर हरी मिर्च कर रही हूँ। अगर आपको ये चटनी अच्छी लगे खाने में तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये चटनी का टेस्ट कैसा लग रहा है खाने में। अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया को फिंगर से पुश करते हुए हम इसे पीस लेंगे। अब अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आती जाएगी। और अब ये हमारा पिस चुका है, इसे हमने निकाल लिया है। अगर आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर मेरी वीडियो देख रहे हो तो फॉलो करना मत भूलना और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करना। ये अब हम टमाटर इसमें डालकर इसे भी पीस लेंगे। और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको इस चटनी का टेस्ट कैसा लगा और आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हो, जहाँ से भी देख रहे हो तो मुझे ज़रूर बताइए कि आप किस किस जगह से देख रहे हो वीडियो। और अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अब ये हमारे टमाटर पिस चुके हैं, इसे हम उसी बाउल में निकाल लेंगे जिसमें हमने और चटनी निकाली है। और फिर इसमें हम डालेंगे मसाले। मसाले में हमें ज़्यादा कुछ मसाले नहीं डालने हैं, थोड़े से ही डालने हैं। सबसे पहले हम कच्चा जीरा लेंगे, थोड़ी सी हींग लेंगे, उसे कूट लेंगे और थोड़ा दरदरा सा पीस लेंगे। पीसने के बाद हम उसी चटनी में ये डाल देंगे और फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक इसमें और सादा नमक। ये दोनों आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। अब हम पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा तैयार करेंगे। आटे में ये मैंने डाला है बथुआ। ये बथुआ है, इसे हमने साफ करके धो के और चॉप कर लिया है। चॉप करने के बाद हम लेंगे आटा। ये गेहूं का आटा है, इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर उसके बाद ये बथुआ इसमें डालकर एक डोब तैयार करेंगे।
और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे गूँथ लेंगे। हम आटा गूँथ रहे हैं जब तक, तब तक हमारे आलू भी बॉईल हो चुकेंगे। मैंने एक कुकर में आलूओं को वॉश करके बॉईल होने के लिए रख दिया था। जब तक आटा गूँथेंगे तब तक वो बॉईल हो चुकेंगे और उन्हें निकाल कर हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये हमारा आटा गुथ चुका है और हमने आलूओं को भी एक साइड में निकाल के रख दिया था ठंडा होने के लिए। ये हमारे आलू ठंडे हो चुके हैं। अब इन्हें हम फोड़ लेंगे। इन्हें फोड़ने के लिए आप पटेटो मैसर भी यूज़ कर सकते हो। ये हमारे सारे आलू फूट चुके हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। इसमें कुछ ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं। इसमें हम डालेंगे जीरा हाफ टेबल स्पून और फिर डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, और डेढ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून हम डालेंगे सौंफ कुटी हुई। फिर इसमें हम डालेंगे हींग हाफ टेबल स्पून और हरी मिर्च तीन से चार चॉप की हुई और एक टेबल स्पून हम डालेंगे अदरक चॉप किया हुआ। फिर इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक हमें काला और सेंधा दोनों डाले हैं। अगर आप काला नमक नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। वैसे काला नमक डालने से टेस्ट अच्छा आता है। और इसे मिक्स करके जब तक हम एक साइड से रख देते हैं। फिर हमने जो आटा गूँथा था उसमें से एक लोई लेंगे और एक छोटी सी रोटी तैयार करेंगे बेलकर। फिर उसमें हम स्टफिंग भरेंगे आलू वाली और इस तरह से इसको मोड़कर रोटी को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हाथों की हथेलियों से प्रेस करते हुए फिर हल्के हाथ से बेलन की सहायता से इस रोटी को बेल लेंगे और फिर बेलने के बाद गरम तवे पे इसको अलट पलट करते हुए इसको पका लेंगे और हमारा तंदूर भी रेडी हो चुका है। हमारा तंदूर हमने घर पे बनाया है, जो कि एक लोहे का भगोना है और उसमें हमने कुछ लकड़ी कटी हुई डालकर जला ली है और उसके ऊपर हमने एक ओवन की जाली रख दी है। जाली रख रख कर उसके ऊपर हम अपना जो पराठा हमने पकाया है उसे रख कर अलट पलट करते हुए दोनों तरफ से कुरकुरा सेकेंगे। फिर इस पे हम लगाएंगे देसी घी। आप चाहे तो इसमें बटर का भी यूज़ कर सकते हो।
आप जब इस पराठे को खाएँगे तो तवा वाला पराठा खाना भूल जाएँगे और ये काफ़ी टेस्टी लगेगा। आप अपनी फैमिली के सारे सदस्य को बैठा कर इस आग के पास मिलजुल कर जब इस पराठे को खाने का आनंद लेंगे तो इसका टेस्ट दो गुना हो जाएगा और इसे चटनी के साथ सर्व करें और सभी मिलजुल कर इस पराठे को खाएँ। तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ कि सभी के साथ मिलकर खाना खाने का आनंद आपको किस तरह से महसूस हो रहा है और खुशी दे रहा है कि नहीं।